जयपुर के झोटवाड़ा इलाके के लक्ष्मी नगर में बुधवार की रात कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरे इलाके को हिलाकर रख दिया है। रात के करीब 9 बजे एक चीख ने सबका ध्यान अपनी ओर खींचा। एक प्रॉपर्टी विवाद के चलते नंदगांव के लक्ष्मी नगर में रहने वाले रघुवीर ने अपनी भाभी शकुंतला, मासूम भतीजे सूर्य प्रताप उम्र 9 महीने और भतीजी दिव्यांशी उम्र 12 साल पर चाकू से ताबड़तोड़ वार किए। डीसीपी अमित कुमार ने बताया कि प्रॉपर्टी विवाद के चलते रघुवीर ने अपनी भाभी, मासूम भतीजे, भतीजी पर चाकू से ताबड़तोड़ वार किए थे। रघुवीर और उसके भाई लक्ष्मण के बीच लंबे समय से प्लॉट को लेकर विवाद चल रहा था। इस विवाद ने उस रात खूनी रूप ले लिया। लक्ष्मण उस समय नौकरी पर था जब रघुवीर और शकुंतला के बीच बहस शुरू हुई थी। विवाद बढ़ते बढ़ते हिंसा में बदल गया। गुस्से में रघुवीर ने चाकू निकाला और अपनी भाभी पर वार करने लगा। पास ही पलंग पर सो रहे मासूम सूर्य प्रताप का पेट काट दिया और फिर दिव्यांशी का गला रेत दिया। चीखों की गूंज सुनकर पड़ोसी इकट्ठा हो गए और पुलिस को सूचना दी। पुलिस टीम मौके पर पहुँची तो नजारा दिल दहलाने वाला था। घर में खून ही खून फैला था। शकुंतला और दोनों बच्चे लहूलुहान हालत में मिले। पुलिस ने तुरंत उन्हें एसएमएस अस्पताल में भर्ती करवाया, जहाँ दिव्यांशी को मृत घोषित कर दिया। सूर्य प्रताप और शकुंतला को इलाज के लिए भर्ती किया गया, लेकिन इलाज के दौरान सूर्य प्रताप ने भी दम तोड़ दिया। शकुंतला की हालत अभी गंभीर बनी हुई है। हमले में रघुवीर बाइक लेकर मौके से फरार हो गया है। बाद में उसका शव कनकपुरा रेलवे फाटक के पास पटरियों पर मिला। उसने ट्रेन के आगे छलांग लगाकर आत्महत्या कर ली है। रघुवीर ने आत्महत्या से पहले सोशल मीडिया पर एक रील बनाई थी, जिसमें उसने लिखा था कि आज उसका आखिरी दिन है और बाय बाय हमेशा के लिए। वहीं इस मामले में एक और सवाल उठ रहा है, जब घटना स्थल पर पुलिस ने एफएसएल टीम की मदद से सबूत जुटाए तो घर में खून फैला हुआ था और फर्श पर घसीटने के निशान मिले। प्रथम दृष्टया यह लगा कि लहूलुहान भतीजी को एक कमरे से दूसरे कमरे में घसीटा गया था। पुलिस इस बात की गंभीर जांच कर रही है कि उसे घसीट कर ले जाने का कारण क्या था। आरोपी रघुवीर सिंह को रील बनाने का शौक था। उसने अपने भतीजी और भतीजी के साथ भी कई रील बनाकर सोशल मीडिया पर डाले थे। आत्महत्या से पहले भी उसने सोशल मीडिया पर एक रील बनाई और लिखा, आज मेरा आखिरी दिन है, बाय बाय हमेशा के लिए। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांच करने में जुटी हुई है। यह घटना न केवल लक्ष्मी नगर के निवासियों के लिए बल्कि पूरे जयपुर के लिए एक झटका थी। प्रॉपर्टी विवाद ने एक खुशहाल परिवार को तोड़कर रख दिया, जिसमें निर्दोष की जानें चली गई और एक महिला की जिंदगी खतरे में पड़ गई। पुलिस मामले की गहन जांच कर रही है। आप देखते रहिए Janta Darbar News.